एक बार भगवान भोलेनाथ कैलाश पर्वत पर ध्यान लगाए बैठे थे। जब उनका ध्यान टूटा तो उन्होंने नंदी से पूछा कि आज देवी पार्वती नहीं दिखाई दे रही हैं। तो नंदी ने कहा कि भोलेनाथ, आज वो अपने कक्ष से बाहर ही नहीं निकली, आज वो आपकी पूजा के लिए उपस्थित नहीं हुई। तब भोलेनाथ ने नंदी से कहा कि वो क्यों उपस्थित नहीं हुई, और तब नंदी ने कहा कि मुझे पूछने का साहस ही नहीं हुआ। तब भगवान भोलेनाथ स्वयं माता पार्वती के कक्ष में गए और कैलाश पर्वत पर उपस्थित न होने का कारण पूछा। देवी पार्वती उस समय बहुत व्याकुल थी। भोलेनाथ तो सब कुछ पहले से ही जानते थे। उन्होंने माता पार्वती से कहा कि गगन विहार करके तुम्हारा मन प्रफुल्लित हो जाता है, अतः चलो गगन विहार करते हैं। दोनों गगन विहार के लिए निकल पड़ते हैं। तो रास्ते में माता पार्वती ने अपनी दिव्य दृष्टि से देखा कि वैकुंठ लोक, ब्रह्मलोक तथा स्वर्गलोक में सभी सुखपूर्वक अपना जीवन बिता रहे हैं। तब माता पार्वती ने भगवान भोलेनाथ से कहा कि आप तपस्वियों की भांति जीवन क्यों बिता रहे हैं? सभी देवता अपने जीवन को आनंद और सुखपूर्वक बिता रहे हैं और अब आप तपस्वियों की भांति जीवन बिता रहे हैं, ऐसा क्यों? तब भगवान भोलेनाथ ने माता पार्वती से कहा कि देवी, लगता है कि आप महलों में रहने के इच्छुक हैं। आपने क्या सोचकर हमसे विवाह किया था? हम तो बैरागी तथा सन्यासी हैं, हमारे लिए सभी सुख सुविधाएं नहीं हैं। तब माता पार्वती के बहुत कहने पर भगवान भोलेनाथ ने स्वर्ग नगरी लंका का निर्माण किया था। वह लंका सोने की थी तथा बहुत भव्य और सुंदर थी। तब माता पार्वती ने कहा कि चलिए अब हम दोनों इस लंका में निवास करते हैं। भगवान भोलेनाथ ने पार्वती से कहा कि देवी, जब भी किसी नए भवन का निर्माण होता है तब उसमें श्रेष्ठ आचार्य को बुलाकर पूजन कराया जाता है, उसके बाद ही वह महल रहने योग्य होता है। भगवान भोलेनाथ ने देवर्षि नारद को यह आदेश दिया कि वह ऋषि विश्रवा के पास जाकर उन्हें लंका पूजन के लिए सूचित करें। माता पार्वती ने देवर्षि नारद से कहा कि आचार्य को अपने दिव्य शक्ति का प्रयोग करके आपको लाना है। उधर ऋषि विश्रवा शिव आराधना कर रहे थे। ऋषि विश्रवा की पत्नी कैकसी दैत्यराज सुमाली की पुत्री थी। दैत्य की पुत्री होने की वजह से उसके अंदर एक दैत्य के समस्त गुण मौजूद थे।
नारद ऋषि विश्रवा के पास गए और लंका पूजन के लिए सूचना दी। ऋषि विश्रवा के साथ उनकी पत्नी कैकसी भी लंका पूजन में गई। जब लंका पूजन हो रहा था, उस समय ऋषि विश्रवा की पत्नी कैकसी लंका नगरी को देखकर लालच में आ गई। वह मन ही मन सोच रही थी कि यदि यह स्वर्ण नगरी लंका मुझे मिल जाए तो मैं सुखी से इस लंका में रहूँगी। जब लंका पूजन संपन्न हुआ, तब ऋषि विश्रवा ने कहा कि भोलेनाथ, अब मुझे यहाँ से चलने की आज्ञा दीजिए। तब भगवान भोलेनाथ ने कहा कि आपने अभी तक दक्षिणा तो ली ही नहीं, बिना दक्षिणा के मैं आपको यहाँ से नहीं जाने दूँगा। ऋषि विश्रवा ने कहा कि मुझे कुछ नहीं चाहिए। तब भगवान भोलेनाथ बोले कि दक्षिणा तो आपको लेनी ही होगी। कैकसी ने ऋषि विश्रवा से कहा कि दक्षिणा में आप यही लंका मांग लीजिए। तब विश्रवा ने मजबूरी बस भगवान भोलेनाथ से लंका दान में मांग ली। भगवान भोलेनाथ ने ऋषि विश्रवा को लंका दान में दे दी। यह सुनकर माता पार्वती क्रोधित हो गई। उन्होंने ऋषि विश्रवा को श्राप दिया कि हे लोभी ब्राह्मण, तूने अपनी पत्नी के कहने पर मेरी कल्पना, मेरे प्रेम इस लंका को मुझसे छीन लिया है। अतः मैं तुझे श्राप देती हूँ कि तू और तेरा वंश इस लंका का सुख भोग कर पाएगा। तेरे आँखों के ही सामने तेरे संपूर्ण वंश का सर्वनाश हो जाएगा। यह सुनकर ऋषि विश्रवा भयभीत हो गए और पत्नी कैकसी को लेकर लंका से जाने लगे। तब नारद ने विश्रवा से कहा कि हे ऋषिवर, आप कहाँ जा रहे हैं? आप यहीं रहिए, प्रस्थान तो हमको करना है। तब भगवान भोलेनाथ ने कहा कि अब यह लंका नगरी एक श्रापित नगरी बन गई है, अतः हम सबको तुरंत यहाँ से प्रस्थान करना चाहिए। यह कहकर सभी देवता उस महल को छोड़कर चले गए। उधर ऋषि विश्रवा के ज्येष्ठ पुत्र अपने पुष्पक विमान को लेकर अपने पिता ऋषि विश्रवा के पास आए और बोले कि मुझे वरदान स्वरूप यह पुष्पक विमान मिला है। यह देखकर ऋषि विश्रवा बहुत खुश हुए। तब ऋषि विश्रवा ने अपने ज्येष्ठ पुत्र कुबेर को कहा कि हमें लंका नगरी दान में मिली है, अतः उस लंका में जाकर अपना साम्राज्य स्थापित करो। ऋषि विश्रवा ने कुबेर से यह भी बताया कि यह लंका नगरी एक श्रापित नगरी बन गई है। कुबेर ने अपने पिता विश्रवा से कहा कि आपके तप और आशीर्वाद से यह श्राप भी खत्म हो जाएगा। कैकसी ने जब यह देखा कि ऋषि विश्रवा ने यह लंका नगरी बिना उससे कुछ पूछे कुबेर को दे दिया है, तो वह बहुत क्रोधित हुई और बोली कि मैं कुबेर को शांतिपूर्ण ढंग से इस राज्य पर शासन नहीं चलाने दूंगी।
कहानी अच्छी लगे तो लाइक ज़रूर करें और ऐसी ही कहानी सुनने के लिए सब्सक्राइब बटन दबाइए।